क्या आपके भी ऐसे क्वेश्चंस हैं कि सर जिस इंसान ने हमें छोड़ दिया है, जिसके साथ हमारा breakup हो गया है, जिसने हमको चीट कर दिया है, वो पछताए, वो तड़फे, हम ये चाहते हैं। वो इंसान हमें मिस करे, वो इंसान रिग्रेट फील करे। ऐसी फीलिंग्स क्या आप भी चाहते हो कि सामने वाला इंसान आपके लिए करे? क्योंकि बहुत सारे लोगों के ये क्वेश्चंस मेरे पास आए थे। तो आज की वीडियो में हम इसी बारे में बात करने वाले हैं कि कैसे सामने वाला इंसान अपने इस डिसीजन पर रिग्रेट कर सकता है, कैसे वो पछता सकता है, कैसे वो तड़फ सकता है आपके लिए। ये सारा कुछ आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर हिट कर लीजिए। आप देख रहे हो Practicalphilosopher Official, मैं हूं आपका दोस्त, आपका भाई Arsad Khan. तो इस वीडियो में हम पूरी डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। और अगर आपने मुझे अभी तक Instagram पे फॉलो नहीं किया, आईडी आपको दिख रही है, इस पे जाके आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। यहां मैं डेली लाइव आता हूं, तो आप मेरे से वन टू वन कनेक्ट हो सकते हैं और आपकी जो भी प्रॉब्लम्स हैं वो हमारे साथ शेयर कर सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखो यार, अगर आप चाहते हो कि सामने वाला इंसान आपको मिस करे, सामने वाला इंसान पछताए, सामने वाला इंसान आपके बिना तड़फे, तो आप ये क्यों चाहते हो? इसके पीछे आपका रीजन क्या है? क्या आप उस रिश्ते में दोबारा से वापस जाना चाहते हो, या फिर आप ऐसे ही चाह रहे हो कि सामने वाले इंसान ने मेरे साथ गलत किया है इसलिए उसे तड़फना चाहिए, उसे मुझे मिस करना चाहिए, उसे रिग्रेट होना चाहिए, इसलिए आप चाहते हो? आपको सबसे पहले खुद के साथ ही डिसीजन लेना पड़ेगा कि मैं क्या चाहता हूं या मैं क्या चाहती हूं इस रिश्ते से। क्योंकि देखो दोस्त, अगर आप चाहते हो कि सामने वाला इंसान जस्ट ऐसे तड़फे, उसे रिग्रेट हो, उसे पछतावा हो और उसके लिए आप एफर्ट लगाओ, उसके लिए आप कोशिश करो, उसके लिए आपको ये करना पड़ेगा, ये करना पड़ेगा और वो सारी चीजें आप कर रहे हो, तो it is the totally time waste. आप अपनी जिंदगी का वेस्टेज कर रहे हो, पूरी तरह से आप टाइम को किल कर रहे हो एक तरीके से। एक रिश्ते में आप आते हो, एक रिश्ते में आप आए, इस इंसान को पटाने के लिए आपने पूरी कोशिश किया, रिश्ते में आए, इतना टाइम रहे, इतने टाइम से लड़ लड़ करके परेशान हो गए थे, टॉक्सिक हो गया था, ये सारा टाइम तो तुमने वेस्ट कर दिया उस इंसान के पीछे। अब उसको रिग्रेट करवाने के पीछे, उसको पछताने के पीछे एफर्ट लगाना, टाइम वेस्ट करना, I don't think it worth it. तो आपको खुद से पूछना है कि मैं इसलिए कर रही हूं या फिर मेरा ये मोटिव है कि सामने वाले इंसान से मेरा breakup हो गया और वो इंसान मुझे चाहिए और कुछ ऐसा मैं करूं जिससे वो इंसान मेरी जिंदगी में आए। तो ये अगर मोटिव है तो थोड़ा एफर्ट लगाना बनता है। और इसमें भी आपको ये देखना है कि आपका breakup आखिर हुआ क्यों, क्यों उस इंसान ने आपका साथ छोड़ा या आपने उस इंसान का साथ छोड़ा, और क्या जब आपका breakup हुआ तो आप दोनों ने इस पे डिस्कस किया, आपने उसे मनाने की कोशिश की, आपने पूरी एफर्ट लगाई और उसके बाद भी सामने वाला इंसान आपको बिल्कुल भाव नहीं दे रहा है, बिल्कुल इग्नोर करना है, आपने पचास बार बात कर लिया है फिर भी इग्नोर कर रहा है। तो इस तरह के रिश्तों में अपना टाइम वेस्ट करना वर्थ it नहीं है किसी भी तरीके से। तो प्लीज ऐसे रिश्तों से तुरंत दूर हो जाए, वहां पर किसी के पीछे परेशान ना हो।
दूसरी चीज ये होती है ना कि हम सामने वाले इंसान से फिजिकल रूप में तो कांटेक्ट खत्म कर लेते हैं, दूरी बना लेते हैं, बट व्हाट्सएप पे, Instagram पे हम उनसे कनेक्ट करने की कोशिश करते हैं, हम उनके बारे में जानने की कोशिश करते हैं, हम उनकी स्टोरीज देखते हैं। उन्होंने अगर हमें ब्लॉक कर दिया, हम दूसरी आईडी बना के उनकी स्टोरीज देख रहे हैं। तो ये हम केवल अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं, इससे हम केवल खुद को हर्ट कर रहे होंगे, उस इंसान को कुछ भी फर्क नहीं पड़ने वाला है। तो आपको ये चीज देखना है कि आपका जो ध्यान है ना, अब उस इंसान के पीछे भागने में ना जाए। आपको आपका ध्यान सेल्फ इंप्रूवमेंट की तरफ लेके आना है, खुद की हैप्पीनेस की तरफ लेके आना है, जहां से आप अपनी जिंदगी को और बेहतर कर सको। और तीसरी चीज यार, ये बात याद रखो कि हम सभी इसी दुनिया में रहते हैं, वो भी इसी दुनिया में है, आप भी इसी दुनिया में हो, तो कहीं ना कहीं एक दूसरे के कांटेक्ट में आओगे, कहीं ना कहीं एक दूसरे के बारे में जानोगे, एक दूसरे की जिंदगी कैसे चल रही है उसके बारे में आपको इंफॉर्मेशन मिलेगा। तो एक बात हमेशा याद रखना कि अगर आप चाहते हो कि सामने वाले इंसान को जरा सा रिग्रेट हो या सामने वाले इंसान को फील हो कि उसने क्या चीज खोया है अपनी जिंदगी में, तो खुद पे फोकस कर लो, खुद को ग्रो कर लो, खुद को हैप्पीनेस की तरफ लेके जाओ, खुद की जिंदगी में खुशियां ऐड करो, खुद की जिंदगी में खुश रहना स्टार्ट करो। क्योंकि जब आप ये करोगे ना, यही एक चीज है जो सामने वाले इंसान को आपको मिस करने पे मजबूर कर सकता है। अदरवाइज ऐसी कोई भी चीज नहीं है जो सामने वाले इंसान को आपको मिस करवा सके अगर वो नहीं चाह रहा है तो। ये चीज होती है, कभी आपने अपने आप से देखा हो कि अगर सामने वाला इंसान आपके साथ relationship में था और आपने breakup कर लिया उस इंसान से, और वो इंसान रो रहा है, दुखी है, आपको ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि आपने वो एक्सपेक्ट ही किया था यार कि मैं इतनी इंपॉर्टेंट पर्सन हूं, मैं इतना इंपॉर्टेंट पर्सन हूं, मेरे से breakup हो जाएगा तो वो रोएगा ही, वो रोएगी ही। बट जब आप देखते हो कि अबे यार ये इंसान तो breakup के बाद भी खुश है, मेरे साथ ना होने के बाद भी खुश है, ये अपनी जिंदगी में ग्रो कर रहे हैं, हमने इनको यहां पे छोड़ा था, ये यहां पर इस लेवल पर अचीव कर चुके हैं अपनी जिंदगी। और जब हम ये चीजें देखते हैं तो हम भी सैड फील करते हैं, यार गलती कर दी हमने छोड़ के। ऐसे ही वो भी फील करेंगे, बट ये हमें उन्हें फील करने का मौका देना पड़ेगा। अगर हम उनके पीछे भागते रहे, उनको खुश करने के पीछे, उनको इंप्रेस करने के पीछे, उनको उनके कदमों में गिरने में अपना टाइम वेस्ट करते रहे, तो कुछ भी नहीं होने वाला है हमारा। तो खुद को ग्रो कराएं, खुद की जिंदगी को अपग्रेड करें, और दुनिया का सबसे बड़ा बदला जो है ना, बिगेस्ट जो आप ले सकते हो किसी इंसान से बदला, वो यही है कि चेंज योरसेल्फ। खुद को चेंज कर दो, खुद को बदल दो, और खुद को इतना काबिल बना लो ना कि वो जब देखे तो उसे भी एहसास हो यार क्या मिस किया है मैंने। क्योंकि एक बात याद रखो, अगर आपको किसी इंसान ने इस लेवल पे छोड़ा था कि यार ये इंसान तो किसी काम का नहीं है, और आप अपना लेवल गिराते ही चले जाओगे, तो फिर वो जब आपको जिंदगी में कभी देखेंगे क्या उन्हें रिग्रेट फील होगा?
क्या उन्हें कभी ऐसा होगा कि यार मेरे से गलती हो गई? कभी नहीं होगा। उन्होंने कहा चलो यार अच्छा हुआ, इस लेवल के इंसान को मैंने छोड़ दिया, मेरी जिंदगी बच गई, मेरी जिंदगी ठीक हो गई। तो खुद को अपग्रेड करने पे फोकस करो। यही एक चीज है जो किसी इंसान को आपको मिस करवा सकती है। और एक चीज मैं क्लियरली आपको बता दूं यार, दुनिया में किसी भी इंसान को अगर फर्क पड़ेगा ना तो वो आपकी खुशियों से पड़ेगा, आपकी हैप्पीनेस से पड़ेगा, और किसी चीज से किसी को कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। आप रो रहे हो ना, दुनिया को घंटा फर्क नहीं पड़ता इस बात से, सीरियसली बिल्कुल फर्क नहीं पड़ता है। तुम रो रहे हो, तुम परेशान हो, लेकिन अगर तुम खुश हो, तुम अपनी जिंदगी में ग्रो कर रहे हो ना, लोग आएंगे जानने के लिए क्या क्या कर रहा है बंदा, क्या कर रही है, ये खुश कैसे है। लेकिन अगर आप रो रहे हो, वो आएंगे भी नहीं तुम्हारे साथ, क्योंकि कहीं कुछ मांग ना ले, कहीं मेरे से कुछ सपोर्ट ना मांग ले। लेकिन जब तुम ग्रो कर रहे होगे ना, तुम खुश होंगे, दुनिया तुम्हारे पास आना चाहेगी। और मेरी एक बात हमेशा याद रखना मेरे दोस्त, किसी भी इंसान के पीछे भागो नहीं, क्योंकि जिसे तुमसे प्यार होगा ना, वो तुम्हें अपने पीछे भगाएगा नहीं, वो तुम्हें रुलाएगा नहीं, वो तुम्हें अपने कदमों में गिराएगा नहीं। वो जानता होगा कि तुम्हारी भी वैल्यू है, वो तुम्हारी रिस्पेक्ट करेगा। मैं हमेशा ये कहता हूं कि प्यार जो इंसान कर रहा है ना, वो कभी तुम्हारी इज्जत करना नहीं भूलेगा। और जिस इंसान ने तुम्हारी इज्जत की धज्जियां उड़ा रखी हो, जिसने तुम्हारे रिस्पेक्ट को कभी रिस्पेक्ट समझा ही ना हो, वो तुमसे प्यार नहीं कर सकता है। वो अट्रैक्शन हो सकता है, वो लस्ट हो सकता है, वो प्यार नहीं हो सकता है। प्यार बिना रिस्पेक्ट के आप कर कैसे सकते हो? तो किसी के पीछे भागो नहीं, खुद को बिल्ड करो, खुद की प्रोफाइल बनाओ, अपने आप को इस काबिल बनाओ कि वो मिस करें जिंदगी में। जिंदगी में किसी मोड़ पर एक दूसरे के सामने आओ ना, तो वहां पे उसे शर्मिंदगी महसूस होनी चाहिए और तुम आंखों में आंखें डाल के देखने के काबिल हो सको। ये, ये है रियल में आपकी जिंदगी की ग्रोथ, ये है रियल में आपका बदला, ये है रियल में किसी इंसान को तड़फाना। जहां पर आप किसी को तड़फाने के इंटेंशन से काम भी नहीं कर रहे हो, बट आप खुद के लिए ऐसा कर रहे हो, जिसे देख करके सामने वाले को ये रिग्रेट तो होगा ही कि यार मैंने बहुत खूबसूरत, बहुत बेहतर, बहुत कीमती चीज छोड़ दिया है, तो ये उन्हें रिग्रेट कराएगा। तो अगर आप चाहते हो कि आपका एक्स आपको मिस करे, आपको, आपके लिए पछताए, उसे रिग्रेट हो, तो एक ही तरीका है दोस्त कि खुद को इस काबिल बना लो कि वो जब देखें आपको मुड़ के तो बोले काश मैंने ये गलती ना की होती। तो I hope ये वीडियो तुम्हें समझ में आया होगा, वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिए। पहली बार चैनल पे आए तो please visit the channel. If you think it is valuable तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, और आने वाली वीडियोज का नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर हिट कर लीजिएगा। ओके मेरे दोस्त, तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।